हाँ जी नमस्कार दोस्तों। तो गाइज आज की जो वीडियो होने वाली है वो काफ़ी ज़्यादा खास होने वाली है। वो खास इसलिए होगी क्योंकि पता चला है कि न्यूजीलैंड के कुछ खिलाड़ी भाई धमकी दे रहे हैं इंडिया को कि मैच जीत के दिखाइए तो बताएंगे। इससे मैं भाई भारतीय टीम पीछे हटने वाली है, नहीं हटने वाली है ना। तो गर्मा गर्मी का माहौल काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से चल रहा है और बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो सामने निकल के आई हुई हैं, जिसके बारे में बात करेंगे विस्तार से। साथ ही आज जो ये मैच हुआ इंग्लैंड वर्सेस साउथ अफ्रीका, क्या ही मैच हुआ। इंग्लैंड वालों ने आज जो चोक किया हुआ है, आज ये जो इनकी शर्मनाक हार हुई है भाई, आज ये सपने में भी नहीं भूलने वाले हैं। देखो इन दोनों के बारे में बात करेंगे विस्तार से, लेकिन उससे पहले आपको क्या करना है आप लोग को पता ही है, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को आप लोग लाइक नहीं करते हो तो प्लीज़ यार लाइक कर देना। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और सारे ही सिनेरियो को आपको बताते हैं और समझाते भी हैं। देखो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं South Africa versus England match के बारे में। भाई ये मैच अलग ही लेवल का मैच चल रहा है भाई। पहले साउथ अफ्रीका वालों को कहना चाहूँगा भाई क्या हो जाता है साला, तुम एक तरफ नीदरलैंड से हार जाते हो और जब जीतना होता है तो तुम इंग्लैंड से दो सौ उनतीस रनों से जीत लेते हो। आज भाई साउथ अफ्रीका वाले अलग ही मूड में नज़र आ रहे थे। जो भी भाई बैट्समैन इनका आ रहा है छक्का चौका, भाई ये डिकॉक को छोड़ के ना सारे ही बैट्समैन ने इंग्लैंड के बॉलर्स को इतना अच्छे तरीके से धोया है, बेचारों को हर रात में नींद नहीं आने वाली है। ये एक तो एक क्लासन भाई क्या खेला है इनका, ये जो या मार्को यानसन भाई, ये दोनों आईपीएल जब आता है ना तो ये आईपीएल में इतना घटिया खेलने लगते हैं। अपनी टीम के खिलाफ देखो किस हिसाब से खेल रहे हैं भाई। क्लासन भाई, मार्को यानसन भाई, बर्बाद कर रहे हो तुम ही एसआरएच को। एसआरएच के लिए भी रन बना लिया करो कभी, खैर उसकी बाद में बात होगी। लेकिन आज क्या इन लोगों ने बैटिंग की शुरुआत में, हालांकि डिकॉक जल्दी आउट हो गए, लेकिन बाद में फिर भाई इन लोगों ने छोड़ा नहीं। आज भाई इनका टेम्बा खेल नहीं रहा था तो ये इनके लिए काफ़ी प्लस पॉइंट था, नहीं तो भाई वो वैसे ही साठ बॉलों पे बीस तीस रन बनाता, ऊपर से प्रेशर डाल के चला जाता। तो ये सबसे सही बात हुई आज साउथ अफ्रीका की टीम में कि भाई आज टेम्बा बावुमा नहीं खेले। और मैं कहता हूँ भाई कि इनको खिलाना भी नहीं चाहिए, टेम्बा कैप्टन को ही बिठा दो भाई, तुम बैठो साइड में, साला तुम ही हो कि जो टीम के ऊपर प्रेशर डालते हो, तुम बैठो किनारे, हम लोग मैच खेलेंगे और हम ही लोग मैच जिताएंगे। पहले तो भाई रीजा हेनरिक और वान डेर डुसेन क्या ज़बरदस्त पारी खेलते हैं। उसके बाद जो बची कुची कसर रहती है हेनरिक क्लासेन और मार्को यानसन आते हैं भाई, ये तो चौके में बात ही नहीं करते, छः रन। यार को यानसन भाई इतने लंबे लंबे छक्के मार रहा है, उधर क्लासन हाँफ रहा है, मतलब इंग्लैंड के बॉलर्स को एकदम से तोड़ के रख दिया। लास्ट के दस ओवर्स में किसी ओवर में पंद्रह रन बन रहे, किसी ओवर में बीस रन बन रहे, किसी ओवर में अट्ठारह रन बन रहे। ऐसा कोई ओवर नहीं जा रहा था जिसमें चौका छक्का ना पड़ रहा हो। हर ओवर में चौके छक्के चौके छक्के। मैं आपको इंग्लैंड के बॉलर्स का वो स्टैट्स दिखाता हूँ कि ये लोग कितने पीटे हैं, बताता हूँ। हाँ रीस टॉपली भाई आठ दशमलव पाँच ओवर अट्ठासी रन, अठासी रन दे दिए भाई आठ दशमलव पाँच ओवर में। अगर ये पूरा ओवर कंप्लीट करते तो इनकी सेंचुरी कंप्लीट हो जाती यार। हालाँकि तीन विकेट भाई ने ली है और डेविड विली नौ ओवर एक मिनट इकसठ रन। इन भाई साहब ने थोड़ा अच्छी बॉलिंग की है डेविड विली ने। रूट छः दशमलव एक ओवर अड़तालीस रन। ये मार्क वुड कहाँ गया भैया मार्क वुड आपका स्विंग? सात ओवर छिहत्तर रन, इतना कौन पिटता है यार मार्क वुड भाई। आदिल राशिद, ये थोड़ा अच्छी बॉलिंग की है, इनके तीन बॉलर काफ़ी अच्छे से पिटे हैं। अरे इंग्लैंड वालों भाई, तुम यार डिफेंडिंग चैंपियन हो, कहाँ गया तुम्हारा एग्रेशन, कहाँ गया वो सारी चीज़ें? भाई डिफेंडिंग चैंपियन हो, साबित करो भाई कि हमने पिछला वाला विश्व कप जीता, तुम तो ऐसे हार रहे हो मैचेस को, पता लग रहा है यार। तीन सौ निन्यानवे रन दे रहे हो, बताओ। तो तीन सौ निन्यानवे रन पिटा दे रहे हो यार, ये बॉलिंग लाइनअप है। चलो भाई बॉलिंग अच्छी नहीं की, बैटिंग तो अच्छी कर लेते, लेकिन नहीं, इन लोगों ने कसम खाई है भाई बैटिंग अच्छी नहीं करेंगे। ये अफगानिस्तान के खिलाफ भी ऐसे ही आउट हुए थे और यहाँ साउथ अफ्रीका के खिलाफ भी ऐसे ही आउट हुए हैं। अफगानिस्तान ने इन्हें पिछले मैच में हराया था, अब आज साउथ अफ्रीका ने हरा दिया। अब भाई इनके क्वालिफिकेशंस के जो चांस है ना भाई, वो ना के बराबर अब हो चुके हुए हैं। इनके बैट्समैन भाई आ रहे हैं, कोई दस रन कोई पाँच रन ऐसे बना के जा रहे हैं। इससे ज़्यादा तो भाई मार्क वुड ने बना दिया, पाँच छक्के मारे मार्क वुड भाई ने, पाँच छक्के। इनका एक दो बैट्समैन भी थोड़ा सा टिक जाता ना तो भाई साहब मैच को करीब लेके जा सकता था। ये जो दो सौ उनतीस रनों से मैच को हारे हैं, ये दो सौ उनतीस रन से ना हारते। खैर हमें क्या, हमें लेना देना, हम तो बात करने वाले हैं कल इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड के बारे में। ज़बरदस्त मैच होने वाला है। कुछ न्यूजीलैंड के खिलाड़ी कह रहे हैं, वो डैरल मिचेल बोल रहा है भाई कि इंडिया में काफ़ी अच्छे अच्छे प्लेयर्स हैं, लेकिन इनके पास हमारा जो तोड़ है वो है, मैं इन लोग को हराऊंगा। डैरल मिचेल भाई अच्छे बॉलर्स भी हैं हमारे पास, देख के रहियो, थोड़ा ठंड वंड रखो डैरल मिचेल भाई। और डेवन वन कानबे वानबे को समझा दो भाई कि थोड़ा रुक के खेलने, एग्रेशन में ना खेलने, जो पिछली टीमों के खिलाफ खेलते हुए आ रहे हैं। यहाँ पर जसप्रीत बुमराह है, कुलदीप यादव हैं, रविंद्र जडेजा हैं। खैर मैच ज़बरदस्त होने वाला है इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड। जो भी जीतेगा वो सीधे टॉप पर जाएगा, टॉप पर विराजमान होगा। कल किसका पंजा खुलता है, पांच मैच लगातार क्या न्यूजीलैंड जीतेगी या इंडिया जीतेगी, ये तो देखने वाली बात रहेगी। लेकिन ज़बरदस्त तरीके का मैच होगा जिसमें इंडिया टीम का काफ़ी ज़्यादा चांस लग रहा है कि काफ़ी अच्छे रिकॉर्ड बनाएंगे। खैर आपको क्या लगता है हमें कमेंट्स में बताइएगा। आज के वीडियो में बस।